नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि जब यंग के द्विस्लिट प्रयोग में 5000 गुणे दस की घात माइनस दस मीटर तरंग दैर्ध्य का प्रकाश प्रयुक्त किया जाता है, तब फ्रिंज की चौड़ाई 0.6 सेंटीमीटर प्राप्त होती है। यदि स्लिट और पर्दे के मध्य की दूरी आधी कर दी जाए तो स्रोत की 0.003 मीटर चौड़ाई की फ्रिंजें प्राप्त करने के लिए तरंग दैर्ध्य का मान ज्ञात कीजिए। यानी जो हमारे पास प्रकाश का स्रोत यूज़ किया गया है, उस स्रोत का जो प्रकाश है, इसके तरंग दैर्ध्य की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। अब यहाँ पर प्रश्न में क्या क्या चीज़ें दी जा रही हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो देखिए, पहले कंडीशन में जो लैम्डा की वैल्यू है, यानी जो तरंग दैर्ध्य का मान है, इसकी वैल्यू दी जा रही है लैम्डा इज इक्वल टू पाँच हज़ार गुणे दस की घात माइनस दस मीटर। अब इस वैल्यू को थोड़ा सा हम रीअरेंज करके लिखेंगे। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी पाँच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर। देखिए, यहाँ पर हम वैल्यू लिख दे सकते हैं पाँच गुणे दस की घात तीन गुणे दस की घात माइनस दस। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी पाँच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर और ये यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है? तो देखिए, यहाँ पर बीटा की वैल्यू दी जा रही है। बीटा क्या है? यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो फ्रिंज की चौड़ाई है, इसका मान हो जाएगा 0.6 सेंटीमीटर। तो यहाँ से बीटा की वैल्यू हो जाएगी 0.6 सेंटीमीटर। अब इस वैल्यू को हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर और ये यहाँ पर बीटा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, प्रश्न में कहा जा रहा है कि यदि स्लिट और पर्दे के मध्य की दूरी आधी कर दी जाए तो स्रोत की 0.003 मीटर चौड़ाई की फ्रिंजें प्राप्त करने के लिए तरंग दैर्ध्य का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक प्रश्न एक पार्ट में है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक प्रश्न दूसरे पार्ट में है, दो पार्ट में प्रश्न को दिया जा रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम प्रश्न के पहले पार्ट को सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से अगर हमें लैम्डा की वैल्यू को ज्ञात करना हो तो इसके लिए फार्मूला क्या होगा? तो देखिए, लैम्डा के लिए फार्मूला हो जाएगा lambda is equal to beta into D upon capital D, और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर हम सेकंड पार्ट को हल करेंगे। सेकंड पार्ट क्या है? तो देखिए, सेकंड पार्ट में कहा जा रहा है कि यदि स्लिट और पर्दे के मध्य की दूरी आधी कर दी जाए तो यहाँ पर अब हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, यानी सेकंड पार्ट की गणना करेंगे। तो इसके लिए अगर हम लैम्डा की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए, सारी वैल्यूज यहाँ पर परिवर्तित हो जा रही हैं। क्या परिवर्तित हो रहा है? कह रहा है कि यदि स्लिट और पर्दे के मध्य की दूरी आधी कर दी जाए, यानी यहाँ पर जो कैपिटल डी की वैल्यू है इसका मान परिवर्तित हो रहा है, इसकी वैल्यू कितनी है? तो कैपिटल डी का मान डी डैश के बराबर हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से डी डैश की वैल्यू हो जाएगी डी बटे दो, यानी पहले जितनी दूरी थी उसकी हम आधी कर देंगे तो ये वैल्यू यहाँ पर डी डैश के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर जब डी की वैल्यू परिवर्तित हो जाएगी तो जो लैम्डा की वैल्यू होगी यह ऑटोमेटिक परिवर्तित हो जाएगी। तो यहाँ से जो लैम्डा की वैल्यू होगी इसका मान हो जाएगा लैम्डा डैश। अब यहाँ पर देखिए, सिर्फ लैम्डा की वैल्यू नहीं परिवर्तित हो रही है, यहाँ पर फ्रिंज की चौड़ाई भी बदल जा रही है। देखिए, कहा जा रहा है कि जो स्रोत की 0.03 मीटर की चौड़ाई की फ्रिंजें प्राप्त होती हैं, यानी यहाँ पर फ्रिंज की चौड़ाई भी बदल गई है। पहले कंडीशन में 0.6 सेंटीमीटर की फ्रिंज मिल रही थी और यहाँ पर 0.03 मीटर की फ्रिंज मिल रही है। तो यहाँ से जो बीटा की वैल्यू हो जाएगी इसका मान बीटा डैश के बराबर हो जाएगा, और बीटा डैश की वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ पर देखिए बीटा डैश की वैल्यू हो जाएगी 0.003 मीटर। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा परिवर्तित कर देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी तीन गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर, और ये यहाँ पर फ्रिंज की चौड़ाई हो जाएगी। किस कंडीशन में? सेकंड कंडीशन में, जब हमने पर्दा और स्लिट दोनों के बीच की दूरी को घटा दिया है। अब यहाँ पर देखिए, अगर इस कंडीशन में हम लैम्डा डैश की वैल्यू को कैलकुलेट करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से लैम्डा डैश का फार्मूला हो जाएगा lambda dash is equal to beta dash into D upon capital D dash. देखिए यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू है beta D upon capital D, तो लैम्डा डैश की वैल्यू हो जाएगी beta dash into D upon capital D dash. अब यहाँ पर सारे मान को पुट कर देंगे तो यहाँ पर देखिए बीटा डैश की वैल्यू कितनी है, इसे हम ऐसे ही उतार देंगे, बीटा डैश हो जाएगा इंटू डी हो जाएगा। अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि यहाँ पर हम स्मॉल डी की वैल्यू को क्यों नहीं परिवर्तित कर रहे हैं। तो देखिए स्मॉल डी जो है वह स्लिट के बीच की दूरी है, इसका मान परिवर्तित नहीं होगा, ना पहले कंडीशन में परिवर्तित होगा और ना ही सेकंड कंडीशन में परिवर्तित होगा। जो परिवर्तित होगा वह यहाँ पर बीटा की वैल्यू परिवर्तित होगी, इसके पश्चात कैपिटल डी की वैल्यू परिवर्तित होगी, इसके पश्चात लैम्डा की वैल्यू परिवर्तित होगी।
जो स्लिट के बीच की दूरी है, वह न पहले कंडीशन में परिवर्तित होगी, ना ही बाद के कंडीशन में परिवर्तित होगी। अब यहाँ पर देखिए बटे में क्या लिखेंगे? तो बटे में हम कैपिटल डी डैश की वैल्यू लिखेंगे और इसका मान यहाँ पर दिया गया है डी बटे दो। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी डी बटे दो। अब यहाँ पर देखिए, इस टर्म को हम थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे। तो यहाँ से लैम्डा डैश की वैल्यू हो जाएगी lambda dash is equal to, यहाँ पर देखिए दो यहाँ पर हर में लिखा हुआ है तो इसे हम अंश में लेकर के जाएँगे। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दो गुणे beta dash into small D और बटे में हम लिख देंगे कैपिटल डी और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो समीकरण प्राप्त हुए हैं, ये पहला समीकरण है और ये यहाँ पर दूसरा समीकरण है। तो यहाँ पर हम दूसरे समीकरण में पहले समीकरण से भाग देंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ पर देखिए, बाएँ पक्ष में हम बाएँ पक्ष से भाग देंगे और दाहिने पक्ष में हम दाहिने पक्ष से भाग देंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी lambda dash upon lambda is equal to, अब हम यहाँ पर दाहिने पक्ष से भाग देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दो गुणे beta dash into small D, बटे में हम कैपिटल डी लिख देंगे और बटे में हम लिख देंगे beta D upon capital D. अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है तो देखिए यहाँ से एक डी से एक डी कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर स्मॉल डी से स्मॉल डी कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर ये जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे हम थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या बच रहा है, तो यहाँ पर दो गुणे बीटा डैश और बटे में बीटा की वैल्यू बच रही है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर हमें लैम्डा डैश की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो यहाँ से लैम्डा डैश की वैल्यू हो जाएगी lambda dash is equal to lambda गुणे दो इंटू बीटा डैश और बटे में हम बीटा की वैल्यू लिख देंगे। अब यहाँ पर सभी वैल्यूज हमें मालूम है और सभी वैल्यूज को हम इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए लैम्डा की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है पांच गुणे दस की घात माइनस सात, इस वैल्यू को पुट कर देंगे, दो से हम गुणा कर देंगे और यहाँ पर बीटा डैश की वैल्यू लिखी है, इसका मान दिया गया है तीन गुणे दस की घात माइनस तीन, इस वैल्यू को हम पुट कर देंगे और बटे में हम बीटा की वैल्यू लिखेंगे, इसका मान दिया गया है छह गुणे दस की घात माइनस तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे तो दस की घात माइनस तीन, दस की घात माइनस तीन से कैंसिल हो जाएगा, दो गुणे तीन छह हो जाएगा और यहाँ पर छह की वैल्यू से कैंसिल हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो लैम्डा डैश की वैल्यू है इसका मान हो जाएगा पांच गुणे दस की घात माइनस सात और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने जो सेकंड कंडीशन अप्लाई किया था, यानी जब फ्रिंज और पर्दे के बीच की दूरी को घटाया था, तो यहाँ पर जो प्रकाश प्रयोग हुआ था, प्रकाश स्रोत का जो तरंगदैर्ध्य था, इसकी वैल्यू हो जाएगी लैम्डा इज इक्वल टू पांच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में 5000 एंगस्ट्राम की तरंगदैर्ध्य का प्रकाश प्रयुक्त किया गया है। पर्दे का तीसरा दीप्त बैंड केंद्रीय दीप्त बैंड से एक सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है। यदि पर्दा दो बारीक स्लिट्स के केंद्र से 1.5 मीटर की दूरी पर है तो स्लिट्स के मध्य पृथक्करण की गणना कीजिए।
अब प्रश्न में क्या क्या चीजें दी गई हैं इसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर 5000 एंगस्ट्राम की तरंगदैर्ध्य का प्रकाश प्रयुक्त किया गया है, यानी यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा 5000 एंगस्ट्राम और इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा परिवर्तित कर देंगे, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 5000 गुणे दस की घात माइनस दस और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब इस वैल्यू को थोड़ा हम और परिवर्तित कर सकते हैं। देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी
पाँच गुणे दस की घात माइनस सात।
और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में हो जाएगा और ये यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए कहा जा रहा है कि पर्दे का जो तीसरा दीप्त बैंड है, यानी यहाँ पर दीप्त बैंड की संख्या दी गई है और दीप्त बैंड की संख्या को हम एम से व्यक्त कर देंगे और इसकी वैल्यू यहाँ पर तीन दी गई है, इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि पर्दे का तीसरा दीप्त बैंड केंद्रीय दीप्त बैंड से एक सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, यानी यहाँ पर y की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा यहाँ पर एक सेंटीमीटर और इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर को हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी एक गुणे दस की घात माइनस दो और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो पर्दा है और स्लिट है इनके बीच की जो दूरी है इसका मान हो जाएगा एक दशमलव पांच मीटर, यानी यहाँ पर कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी एक दशमलव पांच मीटर और इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमसे पूछा क्या जा रहा है, तो देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि स्लिट्स के मध्य पृथक्करण की गणना कीजिए। पृथक्करण मतलब दूरी की गणना कीजिए, यानी यहाँ पर हमें स्मॉल डी की वैल्यू को कैलकुलेट करनी है, यानी S1 S2 जो स्लिट है इनके बीच की दूरी कितनी होगी, इसी वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। अब इस वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए यहाँ पर हम y के लिए फार्मूला ज्ञात करेंगे। Y का फार्मूला क्या होगा, तो देखिए y के लिए फार्मूला हो जाएगा y is equal to m lambda into capital D upon small d। अब यहां से हमें स्मॉल d की वैल्यू को ज्ञात करना है तो इस फार्मूले को हम परिवर्तित कर देंगे। तो यहां से स्मॉल d के लिए फार्मूला हो जाएगा m into lambda into capital D upon y और इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे। चलिए पुट करते हैं। तो यहां पर m की वैल्यू कितनी है, इसका मान तीन दिया गया है तो यहां पर हम तीन से गुणा कर देंगे। लैम्डा की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है पांच गुणे दस की घात माइनस सात, तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे पांच गुणे दस की घात माइनस सात। डी की वैल्यू कितनी है, तो देखिए डी का मान दिया गया है एक दशमलव पांच मीटर, तो इसमें हम गुणा कर देंगे एक दशमलव पांच से और बटे में हम y की वैल्यू को पुट करेंगे। Y का मान कितना है, एक गुणे दस की घात माइनस दो, इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर तीन से पांच में गुणा करेंगे तो इसका मान हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह का हम एक दशमलव पांच में गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी बाईस दशमलव पांच और यहाँ पर गुणा किया गया है दस की घात माइनस सात से गुणा कर देंगे और यहाँ पर हर में लिखा हुआ है दस की घात माइनस दो, जब इसे हम अंश में लेकर के जाएँगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात प्लस दो और ये यहाँ पर स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से d की वैल्यू हो जाएगी d is equal to बाईस दशमलव पांच गुणे दस की घात माइनस सात गुणे दस की घात प्लस दो, इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस पांच। अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से d की वैल्यू हो जाएगी d is equal to, देखिए यहाँ पर दस की घात माइनस पांच लिखा हुआ है तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी जीरो दशमलव दो दो पांच और यहाँ पर हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस तीन से, और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर दस की घात माइनस तीन की वैल्यू को हम हटा दें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो यहाँ से d की वैल्यू हो जाएगी d is equal to zero point two two five और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मिलीमीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो दोनों स्लिट हैं यानी S1 और S2 स्लिट्स हैं, इनके बीच की जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा d is equal to zero point two two five millimetre. अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि दो स्लिट्स जो 0.125 मिलीमीटर दूरी पर हैं, 4500 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य के प्रकाश से प्रकाशित किया जाता है। पर्दा स्लिट के तल से एक मीटर की दूरी पर है। केंद्रीय उच्चिष्ट, उच्चिष्ट का मतलब हो गया मैक्सिमम, के दोनों ओर द्वितीय दीप्त फ्रिंजों के मध्य की दूरी को ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर क्या-क्या चीजें दी गई हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो कहा जा रहा है कि दो स्लिट्स 0.125 मिलीमीटर की दूरी पर हैं, यानी यहाँ पर स्लिट के बीच की जो दूरी है इसका मान दिया गया है, इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी 0.125 मिलीमीटर। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा चेंज करके लिखेंगे तो यहाँ से d की वैल्यू हो जाएगी 0.125 गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर। अब यहाँ पर देखिए इस वैल्यू को एक बार फिर से हम चेंज करेंगे तो यहाँ से स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी 125 गुणे दस की घात माइनस छह। देखिए यहाँ पर दशमलव को हटाएँगे तो 10 की घात माइनस तीन से गुणा करना पड़ेगा, तो 10 की घात माइनस तीन गुणे दस की घात माइनस तीन, इसकी वैल्यू हो जाएगी 10 की घात माइनस छह और ये यहाँ पर d की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर जो प्रकाश हम यूज कर रहे हैं, प्रकाश का तरंगदैर्ध्य दिया गया है, यानी यहाँ पर वेवलेंथ दिया गया है और वेवलेंथ की वैल्यू हो जाएगी लैम्डा इज इक्वल टू पैंतालीस सौ एंगस्ट्राम। अब इस वैल्यू को भी हम चेंज करेंगे तो यहाँ से देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी चार दशमलव पांच गुणे दस की घात माइनस सात और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा और ये यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो देखिए कहा जा रहा है कि जो हमारा पर्दा है और स्लिट है दोनों के बीच की दूरी एक मीटर है, यानी यहाँ पर कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी एक मीटर। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे।
अब यहाँ पर और क्या दिया गया है? तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो m की वैल्यू है, यानी यहाँ पर केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर द्वितीय फ्रिंजों के मध्य की दूरी ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर m की वैल्यू दी गई है, नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस दिए गए हैं और इसकी वैल्यू हो जाएगी दो, फ्रिंजों की संख्या दो हो जाएगी। अब यहाँ पर हमसे पूछा क्या जा रहा है? तो हमसे पूछा जा रहा है कि केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर द्वितीय दीप्त फ्रिंजों के मध्य की दूरी की वो ज्ञात कीजिए। अब इस दूरी को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो देखिए सबसे पहले हम फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। तो फार्मूला हो जाएगा Y M is equal to M into D into lambda upon small D. M क्या है? तो m यहाँ पर एमओ टर्म हो जाएगा, यानी m टर्म के लिए यहाँ पर हम दूरी को ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर इस फार्मूले का हम इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो m की वैल्यू है इसका मान दो दिया गया है, तो यहाँ पर हम द्वितीय फ्रिंजों के मध्य की दूरी को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी y2 is equal to m, m का मान दो दिया गया है तो यहाँ पर हम m के स्थान पर दो पुट कर देंगे। कैपिटल D इसकी वैल्यू कितनी है, इसका मान यहाँ पर एक मीटर दिया गया है तो यहाँ पर हम एक पुट कर देंगे। लैम्डा की वैल्यू कितनी है, देखिए इसका मान दिया गया है चार दशमलव पांच गुणे दस की घात माइनस सात, इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम पुट कर देंगे और बटे में हम स्मॉल डी लिख देंगे। इसकी वैल्यू कितनी है, इसका मान हो जाएगा 125 गुणे दस की घात माइनस छह, इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से y2 की वैल्यू हो जाएगी y2 is equal to, यहाँ पर देखिए दो गुणे चार दशमलव पांच, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसका मान हो जाएगा नौ गुणे दस की घात माइनस सात लिख देंगे, बटे में हम 125 लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए हर में लिखा हुआ है दस की घात माइनस छह, इसे हम अंश में लेकर के जाएंगे तो जब अंश में जाएगा तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात प्लस छह। अब यहाँ पर इस टर्म को हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे तो यहाँ से y2 की वैल्यू हो जाएगी y2 is equal to नौ में हम 125 से भाग देंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहाँ से इसका मान हो जाएगा 0.072। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर 10 की घात माइनस सात गुणे दस की घात छह, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसका मान हो जाएगा 10 की घात माइनस एक। अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से y2 की वैल्यू हो जाएगी y2 is equal to, यहाँ पर देखिए दशमलव को हम हटाएंगे और सात के बाद लगाएंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 7.2 point two into ten raise power minus two into ten raise power minus one. अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से y2 की वैल्यू हो जाएगी y2 is equal to seven point two into ten raise power minus three metre. अब यहाँ पर हम ये हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है। देखिए प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर द्वितीय दीप्त फ्रिंजों के मध्य की बीच की दूरी को ज्ञात करना है।
अब इस दूरी को हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने y2 की वैल्यू को कैलकुलेट किया है, तो ये यहाँ पर केंद्रीय उच्चिष्ट के सिर्फ एक ओर की वैल्यू है। अभी हमें यहाँ पर दोनों ओर की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो इस वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? यहाँ पर हम y2 से दो का गुणा कर देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें ये ज्ञात हो जाएगा कि केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर द्वितीय फ्रिंजों के बीच की दूरी कितनी होगी।
तो देखिए यहाँ पर जो दूरी होगी इसके लिए फार्मूला हो जाएगा दो गुणे वाई टू। अब इस फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट करेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दो गुणे वाई टू, वाई टू का मान है सात दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर और ये यहाँ पर दूरी हो जाएगी। अब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से कितना मान प्राप्त होगा? देखिए यहाँ पर सात दशमलव दो में दो से गुणा किया गया है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी चौदह दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस तीन और इसका मात्रक यहाँ पर क्या प्राप्त होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दस की घात माइनस तीन को अगर हम हटा दें तो इसकी वैल्यू मिलीमीटर में प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो दूरी की वैल्यू है इसका मान हो जाएगा चौदह दशमलव चार मिलीमीटर। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो केंद्रीय उच्चिष्ट है इसके दोनों ओर द्वितीय दीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी को हमने कैलकुलेट कर लिया और इसका मान हो जाएगा चौदह दशमलव चार मिलीमीटर।
अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि एक द्विस्लिट में 6000 एंगस्ट्राम तरंगदैर्ध्य के प्रकाश द्वारा प्रदीप्त की जाती है। स्लिट्स 0.1 सेंटीमीटर की दूरी पर है और पर्दे को एक मीटर की दूरी पर रखा गया है। अब यहाँ पर इस प्रश्न में दो पार्ट हैं। पहले पार्ट में रेडियन में दसवीं उच्चिष्ट कोणीय स्थिति की वैल्यू को हमें ज्ञात करना है, यानी थीटा की वैल्यू को ज्ञात करना है, और दूसरे पार्ट में यहाँ पर हमें दो निकटस्थ निम्नस्थ मध्यस्थ दूरी को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम प्रश्न के पहले पार्ट को सॉल्व करेंगे, यानी रेडियन में यहाँ पर हम थीटा एम की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, दसवीं उच्चिष्ट कोणीय स्थिति को ज्ञात करेंगे। अब प्रश्न में क्या-क्या चीजें दी गई हैं सबसे पहले उसे हम नोट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि जो प्रकाश स्रोत यूज किया गया है इसका जो तरंगदैर्ध्य है इसकी वैल्यू हो जाएगी 6000 एंगस्ट्राम, यानी यहां से लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी 6000 एंगस्ट्राम। इस वैल्यू को यहां पर हम नोट कर लेंगे। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा परिवर्तित कर सकते हैं। देखिए यहां से वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात और इसका मात्रक यहां पर मीटर में हो जाएगा और ये यहां पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहां पर और क्या दिया गया है, तो देखिए कहा जा रहा है कि जो स्लिट्स हैं यानी जो S1 S2 slits हैं इनके बीच की दूरी है 0.1 सेंटीमीटर। तो यहां से स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी 0.1 सेंटीमीटर। इस वैल्यू को भी नोट कर लेंगे। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा परिवर्तित कर सकते हैं। देखिए यहां से स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी एक गुणे दस की घात माइनस तीन और इसका मात्रक यहां पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा।
अब यहाँ पर और क्या दिया गया है? तो देखिए कहा जा रहा है कि जो स्लिट्स है और पर्दे हैं, इनके बीच की दूरी एक मीटर है। तो यहाँ से कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी एक मीटर। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है? तो देखिए कहा जा रहा है कि दसवीं उच्चिष्ट कोणीय स्थिति, यानी यहाँ पर जो नंबर ऑफ़ फ्रिंजेस हैं, फ्रिंज की जो संख्या है, इसका मान हो जाएगा m is equal to दस। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें कोणीय स्थिति को ज्ञात करना है, यानी यहाँ पर हमें थीटा एम की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। इस वैल्यू को हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो इसके लिए वैल्यू हो जाएगी m lambda upon capital D. इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। M की वैल्यू कितनी है? 10 दिया गया है 10 से हम गुणा कर देंगे। लैम्डा की वैल्यू कितनी है? देखिए इसका मान हो जाएगा छह गुणे दस की घात माइनस सात। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। और बटे में कैपिटल डी दिया गया है, इसकी वैल्यू कितनी है? देखिए कैपिटल डी का मान एक मीटर है तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे एक मीटर। अब यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ पर थीटा एम के स्थान पर हम पुट कर देंगे थीटा टेन।
क्यों? क्योंकि हम दसवीं उच्चिष्ट कोणीय स्थिति को ज्ञात कर रहे हैं।
तो यहाँ से थीटा टेन की वैल्यू हो जाएगी।
छह गुणे दस की घात माइनस छह। और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर रेडियन में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रश्न के पहले पार्ट को सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पर हम प्रश्न के सेकंड पार्ट को सॉल्व करेंगे। और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि दो निकटस्थ निम्नस्थ के मध्य की दूरी को ज्ञात करना है। यानी यहाँ पर जो सबसे नजदीकी निम्नस्थ वैल्यू है, निम्नस्थ मतलब हो गया मिनिमम, यानी फिर मिनिमम फ्रिंज की जो चौड़ाई होगी उसी की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। यानी यहाँ पर हमें फ्रिंज की चौड़ाई यानी बीटा की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब इस वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा beta is equal to lambda into capital D upon small D. और इसी फार्मूले की सहायता से हम दो निकटस्थ यानी सबसे नजदीक निम्नस्थ यानी मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इस फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट करेंगे। चलिए पुट करते हैं। तो लैम्डा की वैल्यू दी गई है छह गुणे दस की घात माइनस सात मीटर, इस वैल्यू को नोट कर लेंगे। कैपिटल डी का मान यहाँ पर दिया गया है एक, तो यहाँ पर हम एक से गुणा कर देंगे बटे स्मॉल डी, इसकी वैल्यू दी गई है एक गुणे दस की घात माइनस तीन, इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। तो यहाँ से बीटा की वैल्यू कितनी होगी? बीटा का मान हो जाएगा छह गुणे दस की घात माइनस सात गुणे, यहाँ पर दस की घात माइनस तीन हर में लिखा हुआ है, इसे हम अंश में लेकर के जाएँगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात प्लस तीन। तो यहाँ से बीटा की वैल्यू हो जाएगी बीटा इज इक्वल टू छह गुणे दस की घात माइनस चार, और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम दस की घात माइनस चार की वैल्यू को हटा दें और छह के पहले दशमलव लगा दें तो यहाँ पर इसका मान कितना प्राप्त होगा? तो यहाँ से बीटा की वैल्यू हो जाएगी 0.6 और इसका मात्रक यहाँ पर मिलीमीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने फ्रिंजों के बीच की चौड़ाई की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया, यानी यहाँ पर हमने प्रश्न के सेकंड पार्ट को भी सॉल्व कर लिया और इसकी वैल्यू हो जाएगी beta is equal to 0.6 millimetre. अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि किसी रेखा छिद्र जिसकी चौड़ाई ए है को 6000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य के प्रकाश द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ए के किस मान के लिए इस प्रश्न में यहाँ पर दो प्रश्न और दिए गए हैं। तो पहले पार्ट में पूछा जा रहा है कि प्रथम उच्चिष्ट का विवर्तन कोण 30 प्राप्त होगा और दूसरे पार्ट में हमसे पूछा जा रहा है कि प्रथम निम्निष्ट का विवर्तन कोण 30 प्राप्त होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम पहले पार्ट को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या क्या चीजें दी गई हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोई रेखा छिद्र है जिसकी चौड़ाई ए है को 6000 एंगस्ट्रॉम के तरंगदैर्ध्य का प्रकाश दिया जाता है, यानी यहाँ पर जो प्रकाश का तरंगदैर्ध्य है वेवलेंथ है, यानी लैम्डा की वैल्यू है, इसका मान हो जाएगा 6000 एंगस्ट्रॉम। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब इस वैल्यू को थोड़ा सा हम परिवर्तित करेंगे तो देखिए यहाँ से लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर पहले पार्ट में हमसे पूछा जा रहा है कि प्रथम उच्चिष्ट का विवर्तन कोण 30 प्राप्त होगा, यानी किस वैल्यू के लिए, ए के किस मान के लिए प्रथम उच्चिष्ट का विवर्तन कोण 30 प्राप्त होगा। तो यहाँ पर जो थीटा वन की वैल्यू है इसका मान दिया गया है 30 अंश। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर हम फार्मूले का यूज करेंगे sine theta m is equal to two m plus one into lambda upon two a. अब यहाँ पर ए क्या है, तो देखिए ए यहाँ पर जो रेखा छिद्र है जिससे तरंगे प्रवेश कर रही हैं, ए उसी की चौड़ाई है। थीटा एम क्या है, तो यहाँ पर देखिए एम वे तरंग के लिए यहाँ पर कोण का मान है और यहाँ पर एम की वैल्यू कितनी है, तो एम का मान यहाँ पर दिया गया है प्रथम उच्चिष्ट, यानी एम की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी एक। अब इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट करेंगे, चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी sine theta one. Sine theta one क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर हम प्रथम उच्चिष्ट के लिए विवर्तन कोण ज्ञात कर रहे हैं, तो थीटा एम के स्थान पर हम पुट कर देंगे थीटा वन। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर एम के स्थान पर एक पुट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी टू प्लस वन और इसमें हम लैम्डा से गुणा कर देंगे। लैम्डा की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है छह गुणे दस की घात माइनस सात मीटर। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर देंगे और बटे में हम टू ए की वैल्यू को पुट कर देंगे।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें ए की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी कहा जा रहा है कि ए के किस मान के लिए प्रथम उच्चिष्ट का विवर्तन कोण 30 प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हमें ए की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी ए इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए दो प्लस एक तीन होता है, तीन का हम छह में गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी अट्ठारह। यहाँ पर हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस सात से, और बटे में हम दो के साथ गुणा कर देंगे साइन थीटा वन की वैल्यू का। अब यहाँ पर देखिए थीटा वन की वैल्यू भी हमें ज्ञात है, थीटा वन का मान यहाँ पर दिया गया है तीस अंश। तो यहाँ पर इस वैल्यू में हम थीटा वन के स्थान पर तीस पुट कर देंगे, तो यहाँ से ये वैल्यू परिवर्तित हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, दो से हम अट्ठारह में भाग देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी नौ। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी नौ गुणे दस की घात माइनस सात, और बटे में हम लिख देंगे साइन थीटा वन की वैल्यू, और इसका मान यहाँ पर दिया गया है तीस अंश। अब यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी ए इज इक्वल टू नौ गुणे दस की घात माइनस सात, और बटे में लिखा हुआ है साइन तीस अंश। अब साइन तीस अंश की वैल्यू कितनी होती है, तो इसका मान हो जाएगा एक बटे दो। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर दो का वैल्यू लिखा हुआ है, इस वैल्यू को हम यहाँ पर अंश में लेकर के जाएंगे, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दो गुणे नौ गुणे दस की घात माइनस सात। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी ए इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए दो गुणे नौ, इसका मान हो जाएगा अट्ठारह गुणे दस की घात माइनस सात। अब इस वैल्यू को हम थोड़ा सा परिवर्तित करके भी लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ए के बाद हम दशमलव लगा देंगे, तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी a is equal to one point eight into ten raise power minus six, यानी यहाँ पर दस की घात माइनस सात है, यहाँ पर दशमलव एक के बाद लगाएंगे तो दस की घात माइनस सिक्स वैल्यू हो जाएगी। और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो ए की वैल्यू है, यानी जो रेखा छिद्र की जो चौड़ाई है, इसका मान हो जाएगा a is equal to one point eight into ten raise power minus six metre. अब यहाँ पर हम प्रश्न के अगले पार्ट को हल करेंगे, और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि प्रथम निम्निष्ठ का विवर्तन कोण का मान तीस प्राप्त हो, यानी यहाँ पर ए के किस मान के लिए प्रथम निम्निष्ठ का विवर्तन कोण तीस अंश होगा, इसी वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर देखिए निम्निष्ठ के लिए हमें विवर्तन कोण की गणना करनी है, तो इसके लिए फार्मूला कितना होगा, इसके लिए फार्मूला हो जाएगा sine theta m is equal to m into lambda upon a. अब यहाँ पर देखिए एम की वैल्यू कितनी है, तो एम का मान यहाँ पर एक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें प्रथम निम्निष्ठ की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो एम की वैल्यू यहाँ पर एक हो जाएगी। और यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू हमें ज्ञात है, थीटा की वैल्यू कितनी होगी, तो यहाँ पर देखिए थीटा की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी तीस अंश, तीस अंश की वैल्यू हमें ज्ञात करना है। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो यहाँ पर हमें ए की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से जब हम ए की वैल्यू को ज्ञात करेंगे तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा a is equal to m into lambda upon sine theta m. अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे, तो चलिए पुट करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए m की वैल्यू कितनी है, इसका मान एक हो जाएगा। लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात मीटर, इस वैल्यू को उतार देंगे। अब यहाँ पर देखिए साइन थीटा एम दिया गया है, तो यहाँ पर थीटा एम की वैल्यू कितनी होगी, तो इसका मान हो जाएगा तीस अंश। तो यहाँ से हम वैल्यू पुट कर देंगे साइन तीस अंश, और ये यहाँ पर ए की वैल्यू हो जाएगी, यानी छिद्र की चौड़ाई हो जाएगी। अब इस वैल्यू को हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे, तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात और बटे में साइन तीस अंश की वैल्यू दी गई है, इसका मान कितना होगा, तो देखिए साइन तीस अंश की वैल्यू होती है एक बटे दो। अब यहाँ पर इस टर्म को हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे, तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी ए इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए दो को हम अंश में लेकर के जाएँगे, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दो गुणे छह गुणे दस की घात माइनस सात, और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देखिए यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी ए इज इक्वल टू दो गुणे छह, इसकी वैल्यू हो जाएगी बारह, और यहाँ पर हम दस की घात माइनस सात से गुणा कर देंगे और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इस वैल्यू को हम थोड़ा सा रीअरेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पर एक के बाद हम दशमलव लगा देंगे, तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी एक दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस छह और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब हम प्रथम निम्निष्ठ के लिए यहाँ पर विवर्तन कोण की वैल्यू तीस अंश ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पर जो छिद्र की चौड़ाई है यानी जो ए की वैल्यू है इसका मान हो जाएगा एक दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस छह मीटर। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि किसी दूर स्थित स्रोत से 0.50 मिलीमीटर चौड़ाई के रेखा छिद्र पर आपतित होने वाले लाल प्रकाश के तरंगदैर्ध्य का मान दिया गया है पैंसठ सौ एंगस्ट्राम। यहाँ पर कहा जा रहा है कि 1.8 मीटर की दूरी पर रखे पर्दे पर प्राप्त विवर्तन प्रतिरूप में केंद्रीय दीप्त बैंड के दोनों ओर स्थित अदीप्त बैंडों के मध्य की दूरी क्या होगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो वैल्यूज दी गई हैं सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि किसी दूर स्थित स्रोत से 0.50 मिलीमीटर चौड़ाई की रेखा छिद्र की, तो यहाँ पर जो d की वैल्यू है यानी यहाँ पर जो स्लिट की चौड़ाई है इसका मान दिया गया है 0.50 मिलीमीटर। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर मिलीमीटर में दिया गया है तो इसे हम मीटर में परिवर्तित करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 0.5 point five into ten raise power minus three और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा और ये यहाँ पर स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए कहा जा रहा है कि इस रेखा छिद्र पर आपतित होने वाले लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य पैंसठ सौ एंगस्ट्राम है, यानी यहाँ पर जो प्रकाश प्रयोग किया जा रहा है इस प्रकाश का जो वेवलेंथ है, तरंग दैर्ध्य है, इसकी वैल्यू है पैंसठ सौ एंगस्ट्राम। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट करेंगे।
अब इस वैल्यू को यहाँ पर हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? देखिए इसका मान हो जाएगा 6.5 point five into ten raise power minus seven metre और ये यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है? तो देखिए कहा जा रहा है कि 1.8 मीटर की दूरी पर रखे पर्दे पर प्राप्त विवर्तन प्रतिरूप में, यानी यहाँ पर जो स्लिट है और पर्दा है इनके बीच की दूरी है 1.8 मीटर। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे, यानी यहाँ पर कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी 1.8 मीटर। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है? तो देखिए कहा जा रहा है कि प्राप्त विवर्तन प्रतिरूप में केंद्रीय बैंड के दोनों ओर स्थित अदीप्त बैंडों के मध्य की दूरी कितनी होगी, यानी यहाँ पर हमें x की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब x की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे विवर्तन प्रतिरूप के केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर स्थित दो अदीप्त बैंडों के मध्य की दूरी जो होती है, इसका मान केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई के बराबर होता है। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो x की वैल्यू है, इसका मान two lambda d upon small d इस वैल्यू के बराबर हो जाएगा। और इसी फार्मूले के आधार पर हम यहाँ पर स्थित अदीप्त बैंडों के मध्य की दूरी को ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे। चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो के साथ हम गुणा कर देंगे लैम्डा का। लैम्डा की वैल्यू कितनी है? इसका मान दिया गया है 6.5 point five into ten raise power minus seven. यहाँ पर कैपिटल डी की वैल्यू दी गई है, इसका मान कितना है? तो इसका मान हो जाएगा 1.8 बटे में हम स्मॉल डी की वैल्यू को पुट कर देंगे और इसका मान दिया गया है 0.5 point five into ten raise power minus three metre. अब यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दशमलव से दशमलव को हम हटा देंगे और पांच से हम पैंसठ में भाग देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी तेरह। तो यहाँ से x की वैल्यू हो जाएगी x is equal to, यहाँ पर देखिए दो का हम तेरह में गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी छब्बीस। इसके पश्चात यहाँ पर हम 1.8 से गुणा कर देंगे और इसमें हम गुणा कर देंगे 10 की घात माइनस सात से। अब यहाँ पर 10 की घात माइनस तीन हर में लिखा हुआ है, इसे हम अंश में लेकर के जाएंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 10 की घात प्लस तीन। अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए 26 का 1.8 में गुणा किया गया है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी छियालीस दशमलव आठ। गुणे में हम कर देंगे 10 की घात माइनस सात गुणे दस की घात तीन, इसकी वैल्यू हो जाएगी 10 की घात माइनस चार और ये यहाँ पर x की वैल्यू हो जाएगी और इसका मात्रक यहाँ पर हमें मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को हम एक बार फिर से रीअरेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से x की वैल्यू हो जाएगी x is equal to, यहाँ पर देखिए दशमलव को हम चार के बाद लगा देंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी चार दशमलव छह आठ गुणे दस की घात माइनस तीन और इसका मात्रक हमें मीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने x की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो केंद्रीय दीप्त बैंड के दोनों ओर स्थित अदीप्त बैंड के बीच की दूरी है, इसका मान हो जाएगा x is equal to चार दशमलव छह आठ गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि किसी लेजर को पांच गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज आवृत्ति पर प्रयुक्त किया जाता है जिसका द्वारक 10 की घात माइनस दो मीटर है। यहाँ पर हमें कोणीय विस्तार की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या क्या चीजें कही जा रही हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर आवृत्ति का मान दिया गया है, यानी यहाँ पर न्यू की वैल्यू दी गई है पांच गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो द्वारक है, द्वारक मतलब स्लिट की जो चौड़ाई है इसकी वैल्यू दी गई है। तो स्लिट की चौड़ाई को हम स्मॉल डी से व्यक्त करते हैं और इसका मान हो जाएगा दस की घात माइनस दो मीटर और इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर हमें कोणीय विस्तार की वैल्यू को ज्ञात करना है, यानी यहाँ पर हमें थीटा की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो इसके लिए फार्मूला क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा theta is equal to lambda upon small D, और इसी फार्मूले की सहायता से हम थीटा की वैल्यू को ज्ञात कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर हम लैम्डा की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब लैम्डा की वैल्यू कैसे ज्ञात होगी, तो देखिए इसके लिए फार्मूला होता है c is equal to nu into lambda. अब यहां से लैम्डा की वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए लैम्डा का मान हो जाएगा c अपॉन न्यू, और इसी वैल्यू को यहां पर हम लैम्डा के स्थान पर पुट कर देंगे। तो यहां से थीटा की वैल्यू हो जाएगी थीटा इज इक्वल टू, यहां पर देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी c upon nu into small D. अब यहां पर ये फार्मूला मिल गया और इसी फार्मूले में हम इन्हीं सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे। चलिए पुट करते हैं। तो यहां पर देखिए c की वैल्यू कितनी है, देखिए c यहां पर प्रकाश की चाल है, निर्वात में प्रकाश की चाल है, और इसकी वैल्यू हो जाएगी तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। अब यहां पर न्यू की वैल्यू कितनी है, तो इसका मान दिया गया है पांच गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज, इस वैल्यू को नोट कर देंगे। और यहां पर डी की वैल्यू कितनी है, इसका मान हो जाएगा दस की घात माइनस दो, और ये यहाँ पर थीटा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर इस टर्म को हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से थीटा की वैल्यू हो जाएगी थीटा इज इक्वल टू तीन गुणे दस की घात आठ, यहाँ पर इसे इसे उतार देंगे, बटे में हम पांच लिख देंगे। अब यहाँ पर दस की घात चौदह हर में लिखा हुआ है, इसे हम अंश में लेकर के जाएंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस चौदह, और यहाँ पर दस की घात माइनस दो हर में लिखा हुआ है, इसे भी हम यहाँ पर अंश में लेकर के जाएंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात प्लस दो। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहां से वैल्यू हो जाएगी, देखिए तीन में हमें पांच से भाग देना है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो पॉइंट सिक्स। अब यहां पर देखिए दस की घात आठ गुणे दस की घात दो, इसकी वैल्यू हो जाएगी दस की घात दस, गुणे में हम लिख देंगे दस की घात माइनस चौदह, और ये यहाँ पर थीटा की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर ये जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ से थीटा की वैल्यू हो जाएगी zero point six into ten raise power minus four, और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर रेडियन में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहां पर हमने कोणीय विस्तार यानी थीटा की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया।